राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को भीष्म पंचक व्रत की ढेरों शुभकामनाएं। आज मैं आपके लिए भीष्म पंचक व्रत की संपूर्ण व्रत कथा लेकर आई हूँ। कार्तिक मास के अंतिम पाँच दिन भीष्म पंचक या विष्णु पंचक व्रत किया जाता है। ये पाँच दिन देवउठनी एकादशी से शुरू होकर कार्तिक पूर्णिमा के दिन समाप्त होते हैं। पाँच दिन तक चलने वाले इस व्रत को भीष्म पंचक व्रत कहा जाता है। अगर आप पूरे कार्तिक मास में व्रत नहीं कर पाए हैं या फिर आप व्रत करने में समर्थ नहीं हैं तो आपको देवउठनी एकादशी से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक इन पांच व्रतों को अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से भी आपको पूरे कार्तिक मास का फल प्राप्त हो जाएगा। आइए अब हम भीष्म पंचक व्रत की पहली कथा का श्रवण करते हैं। शास्त्रों में कहा गया है कि भीष्म पंचक व्रत कथा का पाठ सबसे पहले ऋषि वशिष्ठ जी ने, ऋषि भृगु मुनि ने, ऋषि गर्गाचार्य जी ने किया था। इसके बाद राजा अम्बरीश ने अपने सभी राजसी सुखों का त्याग करके इस व्रत का पालन किया था। भीष्म पंचक व्रत गंगा मैया और शांतनु पुत्र भीष्म को समर्पित है। महात्मा व्यास जी ने राजा परीक्षित को भीष्म पंचक व्रत कथा सुनाई थी। कथा के अनुसार प्राचीन समय में सोमेश्वर नाम का एक बहुत निर्धन ब्राह्मण था। साथ ही वह शरीर से भी बहुत दुर्बल था, परंतु वह भगवान विष्णु का परम भक्त था। वह पूरे कार्तिक मास में गंगा स्नान करता, भगवान विष्णु की पूजा करता, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देता और तुलसी जी को सींचता, दियाबाती करता और गंगा घाट पर दीपदान किया करता था। तब एक बार वृद्धावस्था में वह एक दिन बहुत बीमार था। कार्तिक का महीना चल रहा था। वह किसी तरह गंगा किनारे तक तो पहुंच गया, लेकिन गंगा घाट की सीढ़ियां वह नहीं उतर पाया। परंतु फिर भी उसमें दृढ़ इच्छा शक्ति थी। भगवान विष्णु का नाम लेते लेते वह गंगा घाट पर उतर गया और वहां जाकर वह सीढ़ियों पर बैठ गया। उसे इस हालत में देखकर वैकुंठ से भगवान विष्णु को उसके ऊपर बड़ी दया आई। भगवान विष्णु ने एक बूढ़े ब्राह्मण का वेश धारण किया और उसके पास पहुंच गए और पूछने लगे कि हे पुत्र सोमेश्वर, इस अवस्था में तुम यहाँ क्यों आए हो? इस पर उस गरीब ब्राह्मण ने अपने सारे दुखों को कह सुनाया। कहने लगा कि हे ब्राह्मण देव, मैं बड़ा ही गरीब हूँ। मैंने पूरी उम्र गरीबी में जीवन जिया है। साथ ही मैं शरीर से भी बड़ा ही दुर्बल हूँ। मेरे दुखों के अंत का आप कोई उपाय बताइए। तब वृद्ध ब्राह्मण वेश में भगवान विष्णु ने उससे कहा कि हे पुत्र, तुम कार्तिक मास में एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक पांच दिन भीष्म पंचक व्रत करो तथा गंगा पुत्र भीष्म की पूजा करो, उन्हें जलदान दो, उनकी पूजा करते समय गंध अक्षत पुष्प समर्पित करो, भगवान विष्णु की पूजा करो। ऐसा करने से तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे। ऐसा कहकर वृद्ध ब्राह्मण वेश में भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए। तब उस गरीब सोमेश्वर ब्राह्मण ने भगवान विष्णु के कथना अनुसार ही किया, जिससे उसके सभी दुखों का अंत हो गया। भीष्म पंचक व्रत करने से उसे कंचन जैसी काया मिली, उसकी गरीबी दूर हो गई और वह इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ लोक को प्राप्त हुआ। बोलिए विष्णु भगवान की जय। इस व्रत का संबंध भीष्म पितामह से माना गया है। महाभारत का युद्ध समाप्त होने पर जिस समय भीष्म पितामह सूर्य के उत्तरायण होने की प्रतीक्षा में बाणशैया पर लेटे हुए थे, तब भगवान कृष्ण पांडवों को साथ लेकर उनके पास गए और भीष्म पितामह से बोले कि हे पितामह, आप हमें धर्म का उपदेश दीजिए। तब पितामह ने पांच दिनों तक उन्हें राजधर्म, वर्ण धर्म और मोक्ष धर्म का उपदेश दिया था। उनका उपदेश सुनकर श्री कृष्ण भगवान संतुष्ट होकर बोले कि हे पितामह, आपने शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक पांच दिनों तक धर्म में उपदेश दिया है, इससे मुझे बड़ी प्रसन्नता प्राप्त हुई। मैं इस स्मृति में आपके नाम पर भीष्म पंचक व्रत स्थापित करता हूँ। जो लोग इस व्रत को करेंगे उन्हें समस्त सुख प्राप्त होगा और अंत में वे मोक्ष को प्राप्त होंगे। भीष्म व्रत करने वाले को पांच दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इन पांच दिनों तक अन्न नहीं खाते, कंद मूल फल तथा सात्विक आहार लिया जाता है। पांच दिनों तक तुलसी जी में सुबह शाम घी का दीपक जलाना चाहिए। इन पांच दिनों में पीपल के पेड़ की पूजा करनी चाहिए तथा भीष्म पितामह के नाम से जल से तर्पण देना चाहिए। पांच दिनों में से प्रत्येक दिन गाय के पांच उत्पादों को पंचगव्य के रूप में ग्रहण करते हैं। पहले दिन गाय का गोबर, दूसरे दिन गोमूत्र, तीसरे दिन गाय का दूध, चौथे दिन गाय का दही और पांचवें दिन पंचगव्य लिए जाते हैं। यदि उपवास की पहली श्रेणी संभव नहीं है तो आप फल मेवा भी ले सकते हैं। दूसरी श्रेणी में यदि कोई भक्त उपवास की पहली श्रेणी का पालन करने में समर्थ नहीं है तो आप इस तरह से भी व्रत रख सकते हैं। व्रत करते समय आप भोजन में आलू, शक्करकंद, मूंगफली, सादा काजू, किशमिश, खजूर, केला, मौसमी, संतरा, नाशपाती, सेब, चीकू, ताज़ा कसा हुआ नारियल, नारियल की मिठाई, आलू की चिप्स ले सकते हैं। स्वाद के लिए स्वाद अनुसार नमक में आप समुद्री नमक का उपयोग करें। इन दिनों में आप अमरूद, अनार, ककड़ी का और बीज वाले फलों का सेवन करना वर्जित है।
भीष्म पंचक व्रत की तीसरी श्रेणी इस प्रकार है। यदि आप पहली और दूसरी श्रेणी के नियमों का पालन करने में समर्थ नहीं हैं तो आप हविष्यान्न अन्न भोजन में ले सकते हैं, जिसमें आप साबूदाने की खिचड़ी, गाय का दूध, दही, घी, समुद्री नमक, कच्चा केला, साबूदाने के चावल की खिचड़ी, खीर आदि ले सकते हैं। साथ ही इसके अंदर आप कुट्टू के आटे की पूरी, सेंधा नमक, काली मिर्च भी ले सकते हैं। पाँच दिनों तक घर में अखंड जोत जलानी चाहिए, गीता का पाठ पढ़ना चाहिए। पाँच दिन यानी कि कार्तिक पूर्णिमा पर पूरे परिवार के साथ यज्ञ करें, हवन करें, सत्यनारायण भगवान की पूजा करें, कथा सुने, आरती करें और सत्यदेव भगवान का व्रत रखें। इस तरह यह व्रत पूर्ण होता है। आइए अब हम भीष्म पंचक व्रत की दूसरी कथा का श्रवण करते हैं। राजा पृथु नारद मुनि से कहने लगे कि हे देवऋषि नारद जी, भगवान को अति प्रिय भीष्म पंचक व्रत कैसे प्रसिद्ध हुआ? तब नारद मुनि कहने लगे कि हे राजा पृथु, यह व्रत आदि से ही है, परंतु बीच में यह लुप्त हो गया था, फिर कैसे प्रसिद्ध हुआ, इसकी कथा तुम मुझसे सुनो। श्री कृष्ण भगवान जी ने भीष्म को इस व्रत का वृतांत कहा और भीष्म जी ने इस व्रत को किया। इसी से यह व्रत भीष्म पंचक व्रत कहलाया। जब पांडवों ने श्री कृष्ण को दूत बनाकर के दुर्योधन के पास भेजा था तो वे विदुर जी के पास गए। विदुर जी ने उनका बड़ा आदर सत्कार किया, क्योंकि भगवान तो प्रेम के भूखे होते हैं। धन, शूरवीरता और पांडित्य को वे नहीं देखते। जिस भगवान के पलक के इशारे से यह सारा संसार निर्मित और पोषित होता है और अंत में नाश को प्राप्त हो जाता है, देवता लोग भी जिनको जानने में असमर्थ हैं, वही भगवान अपने भक्त कुंती के पुत्रों का कार्य करने के लिए दूत बनकर हस्तिनापुर गए। तब भीष्म जी ने उनका आगमन सुना तो वे उनसे मिलने आए। भीष्म जी का आगमन सुनकर श्री कृष्ण भगवान भी खड़े होकर उनको नमस्कार करने लगे। तब उन्होंने भुजाओं से आलिंगन किया। फिर वे दोनों अपने अपने आसन पर बैठ गए और परस्पर क्षेम कुशल आदि पूछने लगे। इसके पश्चात भीष्म जी कृष्ण भगवान से कहने लगे कि हे ईश्वर, आप त्रिलोकी के नाथ हैं। ब्रह्मा आदि देवता भी आपकी माया को नहीं जानते, वही आप पांडवों के दूत बनकर आए हैं। ऐसा पांडवों के पास क्या वशीकरण मंत्र है जिसके प्रभाव से आप उनके इतने वशीभूत हैं? हे कृपालु, आप सर्वज्ञ हैं, इसका कारण मुझे बताइए। हमारे मन में बड़ा संदेह है। आप तो समदर्शी हैं, किंतु आप श्रद्धालुओं को छोड़कर पांडवों के दूत बनकर आए हैं। तब कृष्ण भगवान मुस्कुराते हुए कहने लगे कि हे गंगापुत्र, यद्यपि यह बड़ी गुप्त बात है, फिर भी मैं तुमसे कहता हूँ।
इन पांडवों ने एक ऐसा व्रत किया जो मुझको सबसे अधिक प्रिय है, इसी कारण मैं इनका वशीभूत हूँ। अब मैं तुम्हारे प्रश्न का उत्तर देता हूँ। पूर्व काल में उज्जैन नगरी में पांच ब्राह्मण थे, जिनका नाम कवि, शुचि, दृढ़, दंत और हंस था। पांचों ही वेदों को जानने वाले, रूपवान और युवा अवस्था को प्राप्त और गंधर्व विद्या में प्रवीण थे। पांचों ही अत्यंत ही मनोहर थे। वे अनेक राज्य सभाओं में गान विद्या आदि दिखाते थे। एक देश से दूसरे देश की यात्रा करके उन्होंने बहुत सधन एकत्र किया था। एक समय वे मथुरापुरी में सुवीर नाम के राजा के पास गए। संगीत कला में निपुण होने के कारण उन्होंने राज्यसभा में जाने की इच्छा जताई, परंतु बिना राजा के बुलाए कैसे जाए, यही उनकी चिंता का विषय था। वे चार दिन तक उपवास करते रहे और उस यमुना में जो श्री कृष्ण भगवान के शरीर के स्पर्श मात्र से ही जैसे पारस के स्पर्श से लोहा सोना हो जाता है, अति पवित्र हो गया था, स्नान करते रहे। फिर उन्होंने एक मनुष्य से राजा का वृतांत पूछा। उस व्यक्ति ने उनसे कहा कि राजा के पास एक कादम्बरी नाम की स्त्री उनकी भोग पत्नी है। वह संगीत विद्या में बड़ी ही निपुण है, राग एवं कंठ में अति प्रवीण है और नाचने में अद्वितीय है तथा रूप और यौवन में बड़ी ही मनोहर है। प्रतिदिन वह राजा के सामने एकांत में नाचती और गाती है। ऐसा सुनकर जहाँ पर नृत्य ताल का शब्द होता था उस स्थान के पास जाकर वे खड़े हो गए और राजा के महल से बाहर आने वाले और जाने वाले लोगों से वे कहने लगे कि बड़े ही दुख की बात है, राजा के समीप कोई नृत्य कला का जानने वाला नहीं है। वीणा में दो तार ढीले हैं, तार भी बराबर नहीं है और बाजा भी अशुद्ध बजाया जा रहा है और नृत्य भी सही नहीं है। इस प्रकार की बातें सुनकर उन लोगों ने जाकर राजा को पूरी बात बताई। तब राजा ने उन पांचों को कादम्बरी का नृत्य देखने के लिए बुलाया। तब वे पांचों राजा की राज्यसभा में पहुंचे। राजा ने उनका आदर सत्कार किया और बैठने के लिए उचित आसन दिया। फिर कादम्बरी ने उनको संगीत कुशल जानकर विशेष प्रकार का नृत्य किया। जब उसने चक्र से ताल दिया तो उन ब्राह्मणों से रोकी गई। उसने चक्र छोड़ा, यथा योग्य ताल दिया, चक्र खंडित नहीं हुआ। कादम्बरी के रूप और गुण को देखकर वे पांचों उसके ऊपर मोहित हो गए। कादम्बरी भी उनको देखकर काम के वशीभूत हो गई। जब राजा ने उन दोनों को इस तरह से देखा तो वे नाराज हो गए। तो वे उठकर राज्यसभा से अंदर भीतर महल में चले गए। वे पांचों ब्राह्मण भी राजा के चले जाने पर वे भी दुखी हुए और वे भी चले गए। कादम्बरी भी लज्जित होकर उदासीन होकर अपने महल में चले गए। फिर एक दिन कादम्बरी ने अपनी एक सखी को उन पांचों ब्राह्मणों के पास अपना संदेश देकर के भेजा और कहा कि तुम उन पांचों ब्राह्मणों से कहना कि वे मुझसे मिलने के लिए सुनसान मंदिर में आए।
फिर उसने उस मंदिर का पता भी बताया कि कौन से मंदिर में उन पांचों ब्राह्मणों को आना है। साथ ही उसने कहा कि तुम सब एक एक करके मुझसे मिलने आना, मैं भी वहां पर आऊंगी और वीणा राग की कुशलता दिखाऊंगी। कादम्बरी का संदेश लेकर सखी उनके पास गई और उन्हें कादम्बरी का संदेश सुनाया। भगवान कृष्ण भीष्म पितामह से आगे बोले कि हे पितामह भीष्म जी, उस सुनसान मंदिर में एक ब्रह्मचारी जो मेरा भक्त था, दुष्ट संगति के भय से गांव से अति दूर उस सुनसान मंदिर में रहता था। उन दिनों कार्तिक का महीना चल रहा था और उस ब्रह्मचारी ने भीष्म पंचक व्रत किए थे। देवालय में वह मेरी पूजा करता था। उस दिन कार्तिक शुक्ल एकादशी का दिन था। तब उन पांच ब्राह्मणों में से कवि नाम वाला ब्राह्मण उस सुनसान मंदिर में पहुंचा तो वह ब्रह्मचारी उस समय पूजा कर रहा था। कादम्बरी भी वहां मुनि के स्थान पर पहुंच गई। मुनि ने जैसे पूजा करी, कवि ने भी उसी विधि से पूजा करी। फिर कादम्बरी वीणा लेकर गान करने लगी। उसके गान से मुनि ने उन पर कोई क्रोध नहीं किया, क्योंकि उसने अपना मन पहले ही जीत लिया था। इस तरह कवि और कादम्बरी मेरे आगे पूरी रात गान और नृत्य करते रहे। उसके बाद मुनि को गोबर का आचमन करते हुए देखकर कवि ने भी गोबर का आचमन किया। प्रातःकाल होते ही कादम्बरी वापस अपने महल में चली गई। ब्रह्मचारी मुनि की संगति से उस कवि के जीवन भर के सारे पाप नष्ट हो गए। द्वादशी के दिन कवि ने अपना सारा धन गरीबों में बांट दिया और वह विरक्त हो गया। दूसरे दिन शुचि नाम वाला ब्राह्मण उस सुनसान मंदिर में पहुंचा। उसने भी उसी तरह ब्रह्मचारी मुनि को देख कर के पूजन किया। रात भर कादम्बरी के साथ वह भी नाचता और गाता रहा। सुबह जब ब्रह्मचारी मुनि ने गोमूत्र का आचमन किया तो उस शुचि ब्राह्मण ने भी गोमूत्र का आचमन किया। प्रातः समय वह भी अपना सारा धन गरीबों को बांटकर वह भी विरक्त हो गया और कादम्बरी भी चुपचाप वापस अपने महल में चली गई। उसके बाद त्रयोदशी के दिन कादम्बरी को देखने के लिए दृढ़ नाम वाला ब्राह्मण आया। उसने भी सब वैसा ही कृत्य किया जिस तरह वह ब्रह्मचारी मुनि कर रहा था। जब ब्रह्मचारी मुनि ने गो का दूध पीकर आचमन किया तो उस दृढ़ नाम वाले ब्राह्मण ने भी गो दूध पीकर आचमन किया तो वह भी वैराग्य को प्राप्त हो गया। उसने भी अपना सारा धन गरीबों में बांट दिया और वह भी साधु बन गया। चतुर्दशी को दंत नाम वाला ब्राह्मण पहुंचा। उसने भी उसी प्रकार मुनि को देखकर के पूजा करी। मुनि ने उस दिन गाय के घी को पिया था तो वह भी गाय के घी को पीकर शुद्ध चित्त होकर विरक्त हो गया। पूर्णमासी को हंस नाम वाला ब्राह्मण आया। उसने जब ब्रह्मचारी मुनि को पूजा पाठ करते हुए देखा तो उसने भी मुनि को पहले नमस्कार किया, नदी में स्नान किया, आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर के श्राद्ध किया। हे भीष्म पितामह जी, कार्तिक के महीने में जो कोई दान करता है और मेरा पूजन करता है उसको कोटि यज्ञ करने जितना फल मैं प्रदान कर देता हूँ। ऐसे ही हंस नाम वाले उस ब्राह्मण ने आंवला नवमी के दिन मेरी पूजा करी।
सत्संग किया और ब्रह्मचारी मुनि के बचे हुए गाय के दही को खाकर वह भी विरक्त हो गया और अपना सारा धन तीर्थ में गरीबों को बांटकर तीर्थ यात्रा पर चला गया। उधर जब राजा को पता चला कि कादम्बरी रोज उन पांचों ब्राह्मणों से मिलने के लिए मंदिर में जाती है तो राजा ने उसको नजरबंद कर दिया। फिर वह कभी मंदिर में नहीं जा सकी। मेरे सामने कार्तिक मास में नृत्यगान करने से कादम्बरी द्रौपदी हुई। हंस नाम वाला ब्राह्मण कार्तिक के मेले में आंवले के नीचे श्राद्ध करने से युधिष्ठिर हुआ। एकादशी के दिन जागरण करने से कवि नाम वाला ब्राह्मण अर्जुन हुआ। शुचि ब्राह्मण सहदेव और दंत नाम वाला ब्राह्मण नकुल हुआ तथा महापराक्रमी दृढ़ भीमसेन हुआ। उस व्रत के प्रभाव से ही आज मैं उनके वशीभूत हूँ। भगवान कृष्ण भीष्म पितामह से कहने लगे कि हे पितामह जी, अब आपके द्वारा इस व्रत को करने से यह व्रत पंचक व्रत कहलाएगा। जो कोई भी मथुरा में इस व्रत को करेगा उसको मैं स्वर्गलोक, ब्रह्मलोक, विष्णुलोक तथा वैकुंठ लोक प्रदान कर दूंगा। नारद मुनि आगे बोले कि इस व्रत का वृतांत सुनकर भीष्म पितामह बड़े प्रसन्न हुए और सदैव वर्ष दर वर्ष इस व्रत को करते रहे। इसी कारण इस व्रत का नाम भीष्म पंचक व्रत पड़ा। जिस समय भीष्म जी बाणों की शैया पर पड़े थे तब भगवान कृष्ण उनके सम्मुख आए और जब तक देह का त्याग नहीं किया उनके सामने खड़े रहे। पांच व्रत नहीं किए हों तो एकादशी तथा पूर्णिमा को किसी दिन भी रात दिन उपवास करके दूसरे दिन पंचगव्य लेवे। इसको ब्रह्मकुर्चक व्रत कहते हैं। एकादशी के दिन व्रत करके जागरण करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। सारी रात भगवान के भजन आदि गाकर भगवान को जगावें। ब्रह्मकूर्चक व्रत धारण करने वाले पीपल, तुलसी, आंवले का पूजन करें। दही, चावल, गन्ना, मूली इनका दान करें। सूत से आंवले और पीपल के पेड़ की 108 परिक्रमा करें। पूर्णिमा को श्राद्ध करें। श्रद्धा अनुसार ब्राह्मणों को भोजन कराकर उन्हें दान दक्षिणा देवे। इस तरह यह भीष्म पंचक व्रत पूर्ण होता है। आइए अब हम भीष्म पंचक व्रत की दूसरी कथा सुनते हैं। आइए पंचभिखु देवता की एक पौराणिक कथा का श्रवण करते हैं। एक साहूकार की बहू थी। वो रोज बहुत जल्दी अंधेरे ही उठकर कार्तिक महीने में गंगा जी नहाने जाती थी। वह पराये पुरुष का मुंह नहीं देखती थी। उस नगर के राजा का लड़का भी कार्तिक स्नान कर रहा था। वह भी सुबह अंधेरे ही उठकर गंगा स्नान करने जाता था। उसने पूरी नगरी में यह मुनादी करवा रखी थी कि कोई भी मेरे से पहले गंगा स्नान न करे। तब एक दिन जब वह गंगा स्नान करने गया तो उसने पानी को हिलते डुलते देखा और घाट भी गीला पड़ा है। तो वह सोचने लगा कि जरूर मुझसे पहले यहाँ कोई गंगा स्नान करने आता है। जब कार्तिक के समाप्त होने में पांच दिन शेष रह गए, उस दिन साहूकार की बहू नहा कर जा रही थी और सामने से राजा का लड़का आ रहा था। किसी के आने की आहट सुनकर साहूकार की बहू जल्दी जल्दी जाने लगी तो उसकी माला मोचड़ी वहीं छूट गई।
राजा के लड़के ने माला मोचड़ी देखी तो वह सोचने लगा कि जिसकी माला मोचड़ी इतनी सुंदर है, इसको पहनने वाली कितनी सुंदर होगी। उसने पूरी नगरी में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि जिसकी भी यह माला मोचड़ी है वह गंगा किनारे पांच रात मुझसे मिलने आए, तभी मैं यह माला मोचड़ी उसे दूंगा, नहीं तो नहीं दूंगा। साहूकार के बेटे की बहू ने कहा कि ठीक है, मैं आऊंगी, परंतु गवाही के लिए किसी को बैठा देना। तब राजा का लड़का गंगा के किनारे बिछोना बिछाकर बैठ गया, साथ ही एक तोते का पिंजरा भी वहां लटका दिया। दूसरे दिन साहूकार के बेटे की बहू गंगा स्नान करने आई तो उसने दूर से ही राजा के लड़के को बैठे हुए देखा तो वह मन ही मन भगवान से प्रार्थना करने लगी, हे कार्तिक के ठाकुर, हे राधा दामोदर, पांच पांडु छठो नारायण, हे भीष्म राजा, इस पापी को नींद आ जाए, आप मेरी लाज रख लेना। मैंने आज तक पराये पुरुष का मुंह नहीं देखा है, आगे भी हे कृष्ण मुरारी, आप मेरे इस नियम को बनाए रखना। तभी राजकुमार को नींद आ गई। साहूकार के बेटे की बहू नहाकर जाने लगी तो उसने तोते से कहा कि अरे ओ सुआ, थारी चोंच जड़ाऊं हीरा, मारी साख भरजे बीरा। तब सुए ने कहा कि कोई बीरा भी साख भरता है, साख तो देवर या जेठूता भरता है। तब साहूकार के बेटे की बहू बोली, देवर साख भरेलो काई, हार घड़ाऊं थारे ताई। सुआ बोला कि अच्छा भाभी, मैं साग भरूंगा। ऐसा कहकर साहूकार के बेटे की बहू चली गई। तभी राजकुमार की नींद खुल गई। वह हड़बड़ा करके उठा और उसने सुए से पूछा, अरे ओ हीरामन तोता, क्या वह आई थी? और आई थी तो वह कैसी दिखाई देती थी? हीरामन तोते ने कहा कि हे महाराज, तुम तो सो गए थे, वह आई थी, उसके बेजोड़ रूप और लावण्य का वर्णन मैं क्या करूं, उसकी सुंदरता का बखान मैं नहीं कर सकता। आभा की सी बिजली, सूरज की सी किरण, केला की सी कामनी, गुलाब को सुरंग, ऐसी वह दिखाई देती थी। राजकुमार ने कहा कि हीरामन तोता, तू ठीक कहता है, मुझे नींद आ गई थी, लेकिन कल मैं उंगली चीर कर बैठूंगा, फिर मुझे नींद नहीं आएगी। दूसरे दिन राजकुमार उंगली चीर कर बैठ गया। साहूकार के बेटे की बहू ने दूर से ही राजकुमार को बैठे हुए देखा तो वह फिर से भगवान से प्रार्थना करने लगी। तभी राजकुमार को गहरी नींद आ गई। साहूकार के बेटे की बहू नहा कर जाने लगी तो तोते से बोली कि अरे ओ सुवा, थारे पगा पैराऊं नेवर, मारी साग भरजे देवर। सुए ने कहा कि ठीक है भाभी जी।
थोड़ी देर के बाद राजकुमार उठा और उसने पूछा कि सुआ क्या वह आई थी? तो तोते ने कहा, महाराज जैसे वह आई थी वैसे ही नहाकर चली भी गई। तीसरे दिन राजकुमार आंखों में मिर्ची डालकर के बैठ गया। सोचने लगा कि इस तरह मुझे रात को नींद नहीं आएगी, किंतु साहूकार के बेटे की बहू के सत की रक्षा तो कृष्ण मुरारी कार्तिक के राधा दामोदर भगवान रख रहे थे। तो जैसे ही साहूकार के बेटे की बहू नहाने आई, राजकुमार को गहरी नींद आ गई। नहाकर जब वह जाने लगी तो सुए से बोली कि मोती पुआऊं थारे जेवर, म्हारी साख भरजे देवर। सुए ने फिर से हामी भर दी। राजकुमार जब उठा तो वह सोचने लगा कि कल मैं शूलों के बिछावन पर सोऊंगा, इससे मुझे नींद नहीं आएगी। चौथे दिन भी साहूकार के बेटे की बहू कार्तिक स्नान करने गंगा नदी पर आई। कार्तिक स्नान के व्रत के प्रताप से वह प्रार्थना करने लगी कि हे कार्तिक के राधा दामोदर, इस राजकुमार को गहरी नींद आ जाए। तभी राजकुमार को गहरी नींद आ गई। साहूकार के बेटे की बहू नहा कर जाने लगी तो सुए से बोली कि देवर ब्याह कराऊं थारो, तू साथ दीजे म्हारो। थोड़ी देर के बाद राजकुमार की नींद खुल गई। उसने फिर से सुए से बोला कि क्या वह आई थी? सुए ने कहा कि महाराज आप तो रोज ही सो जाते हैं। वह आई थी और नहा कर चली भी गई। अगले दिन राजा अंगीरे जलाकर के उसके ऊपर बैठ गया। तभी साहूकार के बेटे की बहू गंगा स्नान करने आई। उसने कार्तिक के राधा दामोदर भगवान से प्रार्थना करी कि हे कार्तिक के राधा दामोदर भगवान, हे कृष्ण मुरारी, आपने चार रातें तो मेरी लाज रखी, आज आखिरी रात और मेरी लाज रख लेना, मेरे सत का मान रखना। तभी राजकुमार को गहरी नींद आ गई। साहूकार के बेटे की बहू नहा कर जाने लगी तो अपने साथ वह मीठे मीठे पुए लाई थी। वह पुए तोते को खिलाते हुए बोली कि देवर मीठा भोजन करजे, साख भारी भरजे। साथ ही उसने कहा कि इस पापी से कह देना कि इसकी पांच रातें पूरी हो गई है, अब मेरी माला मोचड़ी मेरे घर भेज देवे, नहीं तो इसके मन का पाप इसके ही शरीर से फूट पड़ेगा। थोड़ी देर में राजकुमार की नींद खुली। उसने सुए से कहा कि क्या वह आई थी? सुए ने कहा कि महाराज वह आई थी और नहाकर चली भी गई और साथ ही कहकर गई है कि मेरी माला मोचड़ी मेरे घर भिजवा देना। उसके कुछ समय के बाद राजकुमार के पूरे शरीर पर कोढ़ निकल आया। उनमें फफोले पड़ गए, खून रिसने लगा। राजा ने अपने पुत्र का सब जगह इलाज करवाया, लेकिन वह कहीं भी ठीक नहीं हुआ। सभी डॉक्टर वेद हकीम ने जवाब दे दिया। तब राजा ने ज्योतिषियों को बुलाया और पूछा कि मेरे पुत्र को कोढ़ का रोग क्यों हुआ? तो ज्योतिषी ने कहा कि आपके पुत्र के ऊपर किसी सती नारी का शाप लगा है। आपके पुत्र ने किसी सती नारी के ऊपर बुरी नजर डाली है, इसके ऊपर सती नारी का शाप लगा है। राजा ने शाप मुक्ति का उपाय पूछा तो ज्योतिषी ने कहा कि उसके नहाए हुए जल से आप अपने पुत्र को नहलाओ, तभी यह कोढ़ ठीक होगा। तब राजा माला मोचड़ी लेकर साहूकार के घर गया और बोला कि हे साहूकार, यह माला मोचड़ी तेरी बहू की है, जिन्हें वह गंगा घाट पर भूल आई थी, यह उसे दे देना और उसे कहना कि मेरे बेटे ने उसे धर्म की बहन मान लिया है। अगर तेरी बहू के नहाए हुए जल से मेरा बेटा नहाए तो उसके कोढ़ की बीमारी ठीक हो सकती है। साहूकार के बेटे की बहू भीतर कमरे में सारी बातें सुन रही थी। वह भीतर से ही बोली कि हे महाराज, मैं पराये पुरुष का मुंह नहीं देखती, मैं अपने कमरे में स्नान करूंगी, आप अपने पुत्र को मेरे कमरे की नाली के नीचे बैठा देना। तब राजा ने ऐसा ही किया। राजकुमार साहूकार के बेटे की बहू के नहाए हुए जल से नहाया तो उसकी कोढ़ की बीमारी ठीक हो गई। हे पंच भीखू देवता, हे कार्तिक के राधा दामोदर, जैसे आपने साहूकार के बेटे की बहू का सत रखा वैसे सबका रखना। कहानी कहने वाले का, सुनने वाले का और हुक्कारा भरने वाले का, सबका मान रखना।
इस तरह आज मैंने आपको भीष्म पंचक व्रत कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।